Hello students, DS mathematics classes में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि दो जो एग्ज़ाम बिहार बोर्ड द्वारा एक फरवरी 2023 को लिया गया है मैथ का क्वेश्चन, उसी का आज केवल आंसर बताया जाएगा कि क्या क्या होगा। तो इस वीडियो में एक से पचास क्वेश्चन तक कवर किए हैं। अगले पार्ट नंबर टू में पचास से सौ नंबर क्वेश्चन तक कवर कर देंगे। और ये है ये है जो दोस्तों सेट ए है। और यदि आप दोस्तों इन वीडियो को पूरे डिटेल में आपको सॉल्यूशन चाहिए तो लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप आसानी से देख सकते हैं। पूरे डिटेल में आपको सॉल्यूशन किया गया है। तो चलिए अब एक नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे एक नंबर प्रश्न जो है कि यहाँ से मैट्रिक्स से लिया गया था और एक नंबर का प्रश्न सी है जो कि सही है। अब प्रश्न नंबर टू में चलते हैं। प्रश्न नंबर टू में का आंसर यहाँ पे सी नहीं होगा बल्कि दो डी है जो कि ये भी मैट्रिक्स से लिया गया है। और तीन नंबर प्रश्न में जो ये है ये इंटीग्रेशन से लिया गया है, डिफिनिट इंटीग्रेशन से, तो इसका आंसर है होता है ये सही, ए सही है। चार नंबर प्रश्न का चार नंबर प्रश्न जो कि इंटीग्रेशन से लिया गया है और इसका आंसर सी है। आपको इस इन इतना क्वेश्चन में कितना सही होता है आप कमेंट करके नीचे बता सकते हैं। उसके बाद पाँच नंबर की ओर बढ़ते हैं। पाँच नंबर का सही उत्तर है सी, छः नंबर का ए और सात नंबर का बी, आठ नंबर का सही उत्तर डी है और नौ नंबर का सही उत्तर सी है। दस नंबर का सही आंसर ए है और ग्यारह नंबर का सही आंसर बी है। ठीक है, बारह नंबर का सही आंसर बी है और तेरह नंबर का सही आंसर तेरह चौदह तेरह चौदह बताते हैं। तेरह नंबर का सही आंसर जो है कि ए है, ए पे ठीक लगा देते हैं। आप आप ये उत्तर आप देख रहे हैं बिल्कुल सही है। और यदि आप पूरे डिटेल में चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डिटेल में सॉल्यूशन किया गया है। चौदह नंबर का सही उत्तर जो है बी है और पंद्रह नंबर का सही उत्तर सी है।
उसके बाद सोलह नंबर पे चलते हैं। सोलह नंबर का सही उत्तर सी है, सी है। सत्रह नंबर का सही उत्तर बी है। अब अठारह नंबर के सही उत्तर बी है और उन्नीस नंबर का सही उत्तर ए है, वेक्टर से लिया गया है। और बीस नंबर का सही उत्तर सी है। इक्कीस नंबर का सही उत्तर सी है, जो कि इंटीग्रेशन से लिया गया है। बाईस नंबर का सही उत्तर सी है और तेईस नंबर का सही उत्तर सी है। चौबीस नंबर का सही उत्तर सी है और पच्चीस नंबर का सही उत्तर सी है। छब्बीस का छब्बीस का बी नहीं होगा, सॉरी बी ही होगा, छब्बीस का बी होगा। सत्ताईस का सी होगा, अट्ठाईस का ए होगा, उनतीस का उनतीस उनतीस का सी होगा, तीस का तीस का ए होगा, इकतीस का डी होगा। ये क्वेश्चन मेरे ही स्टूडेंट का है, देख सकते हैं DS Mathematics क्लास से नब्बे पंचानवे नंबर अंठानवे नंबर लाता है यहाँ का। तो बत्तीस का बत्तीस का डी है और तैंतीस का तैंतीस का सी है, चौंतीस का सी है, पैंतीस नंबर का बी है, छत्तीस नंबर का आंसर सही उत्तर ए है और सैंतीस नंबर का सही उत्तर जो कि सी है। थर्टी एट अड़तीस नंबर का सही उत्तर सी है और उनचालीस नंबर का सही उत्तर आपको डी हो जाएगा। चालीस नंबर का सही उत्तर डी है। एक मैं और बात बताता हूँ, ये जो सेट सेट ए का सॉल्यूशन किया जा रहा है, ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप लोग क्वेश्चन यदि आपको अलग सेट है, बी है, सी है, डी है, तो आप क्वेश्चन मिलाकर सही चेक कर सकते हैं और आप अपना ए, कितना आपका कितना सही होता है आप कमेंट में बता सकते हैं। तो चालीस तक बता दिए। अब इकतालीस का इकतालीस का डी होगा, बयालीस का बयालीस का बयालीस बयालीस का बी होगा, तैंतालीस का ए होगा और चौवालीस का जो कि थ्री डी से क्वेश्चन है, चौवालीस चौवालीस थ्री डी में प्लेन से क्वेश्चन है, चौवालीस का सी होगा, ठीक है। पैंतालीस का पैंतालीस का सी होगा, छियालीस का सी होगा, सैंतालीस जो कि वेक्टर से क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर बी होगा और अड़तालीस का सही उत्तर सी होगा, उनचास का सही उत्तर सी होगा, पचास का सही उत्तर, पचास का सही उत्तर सी होगा, ठीक है, क्योंकि ई के पावर फाइव एक्स, तो यहाँ पे पहले ई के पावर फाइव एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे, उस ये मतलब डबल डिफ्रेंशिएशन है, ठीक है। उसके बाद फाइव एक्स का पाँच हो जाएगा, ठीक है, तो यही है फाइव फाइव के पावर एक्स। और इक्यावन का सही उत्तर, इक्यावन का सही उत्तर डी होगा, ठीक है। और बावन का सही उत्तर, चलिए इस वीडियो में पचास तक ही रहने देते हैं और अगले वीडियो में फिर से हम पचास से लेके सौ तक आंसर देने वाले हैं। यदि आप डिटेल में, पूरा डिटेल में डिटेल में आप आंसर चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जा जा सकते हैं, DS shambhu sir के द्वारा डिटेल में सॉल्यूशन करवाया गया है, आप वहां से देख सकते हैं क्या मेरा माइनर मिस्टेक हुआ है। और यदि आपके आपके भाई बहन कोई भी इलेवन ट्वेल्थ नवादा में पढ़ते हैं, नवादा में, तो ऑफलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ का स्टूडेंट निन्यानवे परसेंट नंबर लाता है मैथ में, मैथ में कोई डाउट नहीं रहता है, ठीक है। तो आज के वीडियो यहीं तक, थैंक यू।